आज मुझे बोनगीर में आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और जब मैं यहाँ आया हूँ तो सबसे पहले तो भगवान विश्णू के अवतार नरसिमा स्वामी जी के यदादरी लक्ष्मी नरसिमा स्वामी मंदिर को नमस्कार करता हूँ सब लोग हिंदी समझते हैं ना समझते हैं ना मित्रों अभी अभी हमारे नरसिमा गौड जी ने आपके सामने किस तरीके से मोधी जी के नित्रत में देश आगे जा रहा है और किस तरीके से दोहजार चौड़ से उन्निस के बीच में नरसिमा जी ने बोनकीर का सेवा की इसके बारे में हमारे साथी ने आपको बताया है मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ कि मोधी जी ने भारत के राजनीती की संस्कृती भारत के राजनीती की परिभाषा डेफिनेशन भारत की राजनीती का कल्चर भारत के राजनीती का चालचरित्र भारत के राजनीती के कारे करने का तरीका पिछले दस सालों में बदल दिया है और एक नया भारत आगे बढ़ा है जब मैं कहता हूँ कि राजनीती का चरित्र बदल दिया तो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कांग्रेस पार्टी उस समय भी और आज भी धरम की राजनीती करती है जाती की राजनीती करती है इलाकावाद की राजनीती करती है फूट डालो और राज करो की राजनीती करती है डिवाइड एंड रूल इसकी बात को लेकर के चलती है लेकिन दस साल में मोदी जी ने इसको चैलेंज कर दिया इसको एक तरीके से समात कर दिया और भारत की राजनीती अब विकास वाद की राजनीती बन गई Politics of Development, Development and Development हर तरीके से विकास, विकास के लिए काम करो और रिपोर्ट कार्ड की Politics, Accountable Politics, Politics of Performance, Politics of Accountability जवाब देही की राजनीती को प्रधान मंतरी मोदी जी ने आगे बढ़ाया जवाब देही की राजनीती आज नरसिमा गौर्ड जी आपके सामने खड़े थे, ये गिना रहे थे कि इन्होंने क्या क्या काम किया दस साल पहले कोई कॉंग्रेसी नेता अपने काम को नहीं बताता था वो ने ने नारे लेके आता था और अगले चुनाओ में लोगों को गुम्रा करने के लिए फिर से ने नारे खड़े कर देता था लोगों का काम नहीं करता था पन्हों कि लोगों कि लोगों को इन्होंग्रेसी लोगों कि अन्हों प्र यहीं कर दो लोगों कि लिए्टipां क्या ने आये उएों काम लगले देता राता हों कर दोgenderんで